एक महीने से भी अधिक समय से तीनों कृषि कानूनों के विरोध में आंदोलनरत किसानों के समर्थन में अब आम और खास आदमी भी आ गए। किसानों के आंदोलन को समर्थन देने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। इसी कड़ी में आज रिटायर्ड कर्मचारी संघ हरियाणा ने भी किसानों को समर्थन दिया और जिला सचिवालय के बाहर धरने पर बैठ गए। Samachar Express के साथ बातचीत में संघ के सदस्यों ने बताया कि तीनों कृषि कानून किसानों के अलावा बाकी सबके लिए गलत है। सरकार दमनकारी नीति पर उतर आई है। बार बार वह किसानों से बातचीत का मसौदा तो तैयार करती है, लेकिन पहले अपनी शर्तें रखती है। ये कारण है कि अभी तक कई दौर की बातचीत के बाद भी समाधान नहीं निकल पाया है, क्योंकि सरकार नहीं चाहती कि कोई भी समाधान हो, वह अम्बानी और अडानी के दबाव में है। इस दौरान संघ के सदस्यों ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और किसान एकता को जिंदाबाद कहा।
दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको बता दूं कि मैं इस समय मौजूद हूं करनाल के जिला सचिवालय के सामने। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि भारी संख्या में रिटायर्ड कर्मचारी संघ हरियाणा के संघ के सदस्य बैठे हैं। ये क्यों बैठे हैं, आखिर इनकी क्या मांगे हैं? आप देख सकते हैं ये सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी कर रहे हैं और अपनी एकता को जिंदाबाद बता रहे हैं। आप सुन सकते हैं, आप देख सकते हैं किस तरह से केंद्र की नीति मुर्दाबाद बताई जा रही है, केंद्र की नीति गलत बताया जा रहा है। ये किसानों के समर्थन में यहाँ बैठे हैं, ये किसानों के समर्थन में यहाँ बैठे हैं। किस तरह से हमारे देश का अन्नदाता अब इस पिछले एक महीने से भी अधिक समय से धरने पर बैठा है, अनिश्चितकालीन धरने पर बैठा है, लेकिन सरकार के साथ उनकी वार्ता सफल नहीं हो पा रही, इसलिए ये किसानों के समर्थन में यहाँ पर बैठे हैं। मैं इनसे बात करने का प्रयास करूंगा, कि आखिर क्या है। सर,
संघ हरियाणा जिंदाबाद।
सबसे पहले आपका नाम?
देखिए, मैं तो सुशील गुज्जर, 100 कर्मचारी संघ हरियाणा। आज जो रिटायर कर्मचारी संघ हरियाणा, जो पूरे प्रदेश में रिटायरी कर्मचारी या किसी विभाग का एक बहुत मजबूत संगठन है, उन्होंने फैसला किया है कि आज किसानों के समर्थन में जो इस सरकार ने 3 काले कानून किसानों के ऊपर थोपे हैं, उनको रद्द करवाने के लिए पूरे प्रदेश का रिटायर कर्मचारी संघ के बैनर के नीचे तमाम रिटायरी चाहे किसी विभाग को आज 10 से 12 बजे से लेकर 2 बजे तक अपना धरना दे रहे और सरकार से मांग करता है तमाम रिटायर कर्मचारी संघ कि भाई इन तीनों काले कानून को जल्द से जल्द रद्द करें, अन्यथा रिटायर कर्मचारी संघ आने वाले समय में इस आंदोलन में अग्रणी भूमिका निभाते हुए किसी भी रूप में अपना आंदोलन छेड़ने के लिए मजबूर होगा। ठीक है।
ये देखिए, इन्होंने हमें स्पष्ट तौर पर बता दिया कि ये किसानों के समर्थन में यहाँ बैठे हैं। ये जब तक सरकार काले कानूनों को रद्द नहीं करती, यह धरने पर रहेंगे। फिलहाल आज 12 से 2 बजे तक अगर तब भी सरकार नहीं जागी सरकार नहीं जागी और किसानों के मांगों को नहीं माना गया तो सर्व कर्मचारी संघ, जो कि प्रदेश का बहुत बड़ा संगठन माना जाता है, वह किसानों के इस आंदोलन में अग्रणी भूमिका निभाएगा। मेरे साथ बात करने के लिए और भी आप देख सकते हैं कि इन्होंने बैनर भी लगाया है, भारतीय किसान यूनियन का बैनर है।
हाँ जी, प्रेमचंद तोमर।
सर, आपका शुभ नाम? तोमर साहब, आप किस लिए बैठे हैं यहाँ पर?
हाँ, मैं किसानों के बारे में बैठे हुए हैं, किसान मजदूर, और हम जो है रिटायर कर्मचारी संघ हमारा एक वह है, हम समर्थन दे रहे हैं किसानों को, भाई ये तीनों कानून रद्द किए जाए और सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि भाई ये तीनों कानून खत्म होने चाहिए।
तोमर साहब, आज सरकार के साथ किसानों की वार्ता है, अगर
मुझे ये चीज नहीं लगती है कि भाई वो वापस ले लेंगे, ये तो आगे और संघर्ष करना पड़ेगा, इस आंदोलन को आगे बढ़ाना पड़ेगा। ये
आज आप इसके बाद 2 बजे के बाद आपका क्या वो रहेगा?
हमने तो सिर्फ विज्ञापन देना है डीसी साहब को, और किसानों के बारे में हमने विज्ञापन देना है।
ये थे हमारे साथ सर्व कर्मचारी संघ के एक और नेता जिन्होंने बता दिया कि ये यहाँ पर उपायुक्त महोदय को ज्ञापन देने के लिए आए हैं। और ये देख लीजिए, आप सुन सकते हैं, देख सकते हैं किस तरह ये सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। और उनका ये कहना है कि वह किसानों के समर्थन में आगे आ चुके हैं और उनको नहीं लगता कि किसानों के साथ जो उनकी बात होनी है, सरकार और किसानों के बीच जो वार्ता चल रही है वह सफल होगी। वह किसी भी रूप में सफल होने के आसार नहीं है, क्योंकि सरकार एक अड़िग सरकार पर बन चुकी है। उसने अपना हट छोड़ने को वो तैयार नहीं है और किसान अपनी एकता के साथ इस समय सड़कों पर हैं। सरकार उनकी सुध नहीं ले रही। मेरे साथ और किसान है, मैं उनसे बात करने का प्रयास करूंगा। हाँ जी सर, आप क्या कहना चाहेंगे?
आज हरियाणा रिटायर्ड कर्मचारी संघ हरियाणा पूरे प्रदेश के अंदर 12 बजे से लेकर 2 बजे तक हिंदुस्तान में जो किसान आंदोलन चला है, उस किसान आंदोलन की मांगों के लिए उनके समर्थन में धरना और प्रदर्शन कर रहा है। आज जो सरकार की जो नीति है, सरकार की नीति केवल किसानों के लिए नहीं है, बल्कि आने वाले टाइम के अंदर ये जो आम जनता है, गरीब जनता है, देश की जो 80% आबादी है, उसको भूखा मारने की योजना है। जो 3 काले कानून बनाए हैं, एमएसपी खत्म करके किसान की फसल का जो है औने पौने दामों में पूंजीपति कॉरपोरेट खरीद सके, उसके लिए तैयारी है। दूसरा जो कानून इन्होंने 1955 का जो भंडारण की सीमा थी उसको खत्म कर दिया है, जिसकी वजह से कोई भी एक कारपोरेट पूरे देश की एक फसल को अपने पास इकट्ठा रख सकता है और जिसके आधार पर वो आम गरीब लोगों को जो सस्ती अनाज और चावल और दाल ये मिलती है, इनसे वंचित कर सकता है उनको, और वो अपनी मर्जी से जिस भाव में चाहेगा उस पर लोगों को उपलब्ध कराएगा। एक तरफ तो नोटबंदी, जीएसटी और उससे देश के अंदर रोजगार की कमी हुई है। आज कोरोना की बीमारी के बाद बड़ी मात्रा में देश के बेरोजगार नौजवान जो कृषि पर निर्भर थे, उनको भी बेरोजगार करने की सरकार की तैयारी है। सरकार चाहती है इस देश में जो अंग्रेजों से पहले जैसे रियासतें होती थी, ऐसे ही देश के पूंजीपति रियासत के रूप में मौजूद होंगे और बाकी देश की जो 80% जनता है वो प्रजा होगी। और जो मध्यम वर्ग है, मध्यम वर्ग इन कानूनों से बहुत ज्यादा प्रभावित होगा। आने वाले टाइम के अंदर ये मध्यम वर्ग को, किसान को खत्म करना चाहते हैं, ये देश की गरीब आबादी को भूख से मारना चाहते हैं। और ये अडानी और अंबानी जैसे कुछ कॉरपोरेट घराने हैं, केवल उसकी रक्षा के लिए सरकार काम कर रही है। हमारा प्रधानमंत्री ठीक कहता था कि मैं चौकीदार हूं, वास्तव में ये अडानी और अंबानी का चौकीदार है। देश की जनता से इनको कोई लेना देना नहीं है। और ये कानून वापस ना करने की जिद भी उन्हीं घरानों का दबाव है सरकार के ऊपर, क्योंकि इनको खतरा है, क्योंकि उनके घरानों के आशीर्वाद से ही ये लोग सत्ता के अंदर हैं और देश की जनता को झूठ बोल करके वोट लेकर सत्ता के अंदर आए। आज उन घरानों की जो राष्ट्रीय संपत्ति को लूटने की जो योजना है, उसमें सरकार का योगदान है, सरकार उनकी मदद कर रही है और देश की गरीब जनता को आने वाले टाइम में संकट का सामना करना पड़ेगा।
सर आप क्या कहना चाहेंगे?
इसलिए।
मैं इसी क्रम में ये कहना चाहूँगा कि सरकार को जो है कि मोदी जी राष्ट्र हित और देश हित की ज़्यादा बात करते हैं, तो इसलिए उन्हीं के शब्दों में मैं कहना चाहूँगा कि देश हित और राष्ट्र हित में किसानों से समझौता करके उनको वापस खेतों में भेजिए। ये राष्ट्र हित की बात है, देश हित की बात है। क्योंकि
सर, सरकार और किसानों के बीच में कई दौर की वार्ता हो चुकी है, वो अभी तक असफल रही है, इसके पीछे आप किसकी जिद मानते हैं?
इसमें मैं तो सरकार की ही जिद ज़्यादा मानता हूँ, इसलिए कि सरकार ने ही कानून बनाया है, जो किसान और सारे जनता जो है इसे गलत मान रही है, तो सरकार अड़ियल रवैया शर्तों के साथ बार बार चिट्ठी देती है। हालांकि अब की तो किसानों ने ही उनको चिट्ठी भेजी है पहले, मगर वो सरकार चिट्ठी देती है और शर्तों के आधार पर देती है कि कानून तो मैं रद्द करूंगा नहीं, ये जो है कि ये जो MSP है इसे लीगलाइज करूंगा नहीं, बात कर लो, क्या बात करें सरकार से। तो ये जिद सरकार अड़ी हुई है, जो सही जिद नहीं है, क्योंकि इस देश में प्रजातंत्र में देश की जनता सुप्रीम होती है, सबसे महा जो सुप्रीम कोर्ट जनता होती है, तो इसे सुप्रीम कोर्ट जनता की आवाज़ को सुनते हुए इन्हें जो है कि ये जिद नहीं करनी चाहिए, इनसे समझौता कर लेना चाहिए और इनकी मांगों को मान लेनी चाहिए।
देखिए, ये थे हमारे साथ रिटायर्ड कर्मचारी संघ हरियाणा के कई नेता, वरिष्ठ नेता, जिनसे हमने बातचीत करने का प्रयास किया, जिनसे हमने बातचीत भी की है। आपने स्पष्ट तौर पर सुन भी लिया होगा, देख भी लिया होगा किस तरह से इस सारी की सारी गलती सरकार की बता रहे हैं। इनका कहना है कि सरकार अपनी जिद पर अड़ी है, वह कि जो सरकार अगर चाहती है कि देश उन्नति करे, देश प्रगति करे तो उन्हें किसानों को समझौता करने के वापस अब उनको खेतों में भेज देना चाहिए, क्योंकि पिछले एक समय से वो अपने खेतों से दूर हैं और सड़कों पर डटे हैं। लेकिन सरकार है कि उनका रुख नहीं ले रही, उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रही, उनकी बातों को कोई ध्यान नहीं दे रही। दूसरी तरफ उनका ये भी कहना है कि प्रधानमंत्री ने अपने वक्तव्य में पहले कहा था कि मैं देश का चौकीदार हूँ। वास्तव में चौकीदार तो हैं, लेकिन वो देश के नहीं, अम्बानी और अडानी के चौकीदार हैं। इनका ये भी कहना है कि उन्हीं की रियासतों के उन्हीं के दबाव के चलते ही सरकार जो है किसानों की मांगों को नहीं मान रही, इसलिए किसान आंदोलनरत हैं। इसलिए अब इन्होंने भी किसानों को अपना समर्थन दे दिया है। मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary का Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.